अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to Mahrukh's Vlogs. I hope कि आप सब ठीक होंगे, खैर से होंगे, खैरियत से होंगे, बिंदास होंगे। मैं बिल्कुल ठीक नहीं हूँ, ना खैर से हूँ ना खैरियत से हूँ। उसकी रीज़न क्या है, आज का मेरा ये टाइटल टाइटल देख लें, यही मेरी रीज़न है, आज मैं ठीक नहीं हूँ। तो आज मेरी ज़िंदगी का बहुत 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 बड़ा दिन है, बहुत ज़्यादा ख़ास दिन है, और वो है आज मेरा यूएसए इमिग्रेशन का MEDICAL. और वो MEDICAL आपका इतना बड़ा होता है, कितना बड़ा होता है, लाइक इतने अंदर टेस्ट होते हैं और इतनी चीज़ें अंदर होती हैं, इतने मरहले होते हैं, इतने स्टेप्स होते हैं। मेरा एक्सपीरियंस अभी नहीं है, अभी होएगा तो आपको मैं फिर आकर शेयर करूँगी। तो उसके लिए जाते किधर हैं, जाते हैं WILLCARE क्लिनिक, वहाँ मैंने आज जाना है। और अभी बज रहे हैं पूरे सात, मैं उठी हूँ पूरे साढ़े छः बजे। साढ़े छः बजे उठ के मैंने सबसे पहले पढ़े हैं नफल। नफल पढ़ने के बाद मैंने दुआ की है ख़ास के अल्लाह मेरा अच्छे से MEDICAL हो जाए, जहाँ मेरा इंटरव्यू मैसेज आ गया ये हो जाए और फिर इंटरव्यू अच्छे से हो जाए, बस मैं पहुँच जाऊँ वहाँ पे। तो ये सब चीज़ें भी मेरी यूएस से आ गई, अब लगा रही हूँ मैं, पहले नहीं लगाई पाकिस्तान में, अपलोड करूँगी वहाँ जाकर ही, तो ये वहीं पे अपलोड हो रहा है। तो बस अब निकलना है। मेरा था बहुत ज़्यादा कि मेरे इस ख़ास दिन पे और मेरे साथ या इंटरव्यू पे मेरे ये जो ख़ास दिन है, मेरे साथ मेरी फैमिली हो या फिर मतलब फैमिली में मामा लोग या मेरी सिस्टर या ज़ीशान पाकिस्तान आते और मुझे लेकर जाते, क्योंकि ज़ीशान के साथ मैं कंफर्टेबल रहती हूँ सबसे ज़्यादा, क्योंकि हिम्मत आ जाती है, लाइक थोड़ा हौसला हो जाता है। और अभी मैंने जाना है अकेले नहीं, और मेरे अंदर ज़रा हौसला नहीं है, कुछ भी नहीं है ना, मुझे कुछ पता ना, और मैं डर इतना रही हूँ ना, कोई लाइक वन वीक से ना, वन वीक पहले इंटरव्यू का मेल आया था ना, तो वन वीक से मैं इतनी ज़्यादा डिस्टर्ब हूँ, मेरा पेट नोज़िया वॉमिट, लाइक वॉमिट आई तो नहीं है, लाइक नोज़िया होता है, लगता है जैसे वॉमिट आ जाएगी। खा मैं कुछ नहीं रही हूँ, कुछ खाती हूँ तो लगता है दिल ख़राब हो रहा है, ना खाऊँ पेट ख़राब हो जाता है, डायरिया हो जाता है, पता नहीं क्या चल रहा है मेरे साथ और ये कब ठीक होना है। इंशाल्लाह तब भी ठीक होना है जब मेरा वीज़ा मेरे हाथ में आ जाना है। तो बस उठ गए हैं, दुआएं शुआएँ कर ली हैं, सात बज गए हैं, मेरा टाइम है वहाँ पर वन फिफ्टी फाइव, पूरे वन फिफ्टी फाइव पर उन्होंने कहा आप लोगों ने पहुँच जाना है। तो वन फिफ्टी फाइव पहुँचने के लिए मैं निकलूँगी घर से तकरीबन दस ग्यारह बजे। एहतियातन जल्दी पहुँच जाए, लेट ना हो, एहतियातन जल्दी पहुँच जाए। और क्या होगा, क्या स्टेप होंगे, क्या लेके जाना है, क्या करना है इंटरव्यू को, MEDICAL में, तो सब आपको मैं डिटेल्स आकर बताऊंगी। खैर आज है सेवन अगस्त, फर्स्ट अगस्त को आया था मेरा मेल, आई थी मेल, मेरा मज़ाकर मोनस ख़राब हो गया। और आज है सेवन्थ अगस्त और आज है मेरा MEDICAL, और MEDICAL के बाद थर्टीन सितंबर को है इंटरव्यू, तो वो तब बताऊंगी। अभी मैंने ये कपड़े निकाल लिए अपने, सिंपल से न्यू ड्रेस है, बस ये कमीज़ है और ये ट्राउज़र्स है, ये पहनूंगी मैं।
नहाऊंगी अभी और नाश्ता करूँगी और बस फिर निकलने की तैयारी। बस नाश्ता करना है, पानी ज़्यादा सारा पी के जाना है ताकि यूरिन टेस्ट आपका ईजीली हो जाए। और टेंशन नहीं लेनी क्या लेके जाना है क्या नहीं, कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए और वहाँ जाके क्या क्या होएगा। मैं खुद डरी हुई हूँ। वहाँ से जब आ जाऊँगी ना आप लोगों को मैं तब सब कुछ चेक लिस्ट बताऊँगी क्या क्या लेके जाना है, जिन जिन के इंटरव्यू से सब आता है ना तो वो उनके लिए आसानी हो जाएगी। एनीवेज हम निकलते हैं, बस कपड़े पहन लूँ, तैयार हो जाऊँ, नाश्ता कर लूँ, फिर निकलते हैं, आपको दिखाऊंगी। वहाँ कैमरा बंद हो जाएगा, फिर वहाँ से भी आकर आपको सब कुछ बताऊंगी। सो स्टे ट्यून्ड, लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो, शेयर कर दो, कमेंट कर दो, बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर दो, ताकि आगे मेरी जब इंटरव्यू की आपको आना ना व्लॉग, तो आपको सारी इन्फॉर्मेशन मैंने देनी है, वहाँ की एम्बेसी की सब कुछ बताना है। तो तब तब तक के लिए आपको नो, मतलब नोटिफाई कर चाहिए होएगा, तो बेल आइकन लाजमी प्रेस कर लो, फॉलो कर लो, सब्सक्राइब कर लो, जल्दी से कर लो, तो मैं तब तक तैयार होती हूँ।
तो भाई मैं तैयार हो गई थी, कपड़े शपड़े पहन लिए थे। अब मैं इतनी जल्दी टाइम से पहले पहुंच गई हूँ जहाँ मेरा है MEDICAL. तो अब एक घंटा पहले ना साथ ही जलाल था, मैंने कहा इधर आते हैं कुछ खाना वगैरह खा लेते हैं, नाश्ता नहीं किया हुआ था तो नाश्ता वगैरह ले लिया है, तो नाश्ता वगैरह इधर कर रहे हैं। इसके बाद यहाँ से फ्री होके ना मैं जाऊँगी सीधा WILLCARE, वहाँ से इंटरव्यू दे के अब मैं आपको घर आके सारी हिस्ट्री बताऊँगी किस तरह किस तरह क्या क्या मांगा और किस तरह हुआ। तो स्टे ट्यून्ड।
सो जी गाइस, मेरा हो गया है MEDICAL और अब मैं आ गई हूँ घर। बीच में मैं कुछ फ़ोन नहीं यूज़ कर सकी, मैं वहाँ अंदर चली गई थी उसके बाद, और वहाँ मेरे फ़ोन अलाउ नहीं थे, तो सब कुछ बंद कर दिया था, कुछ भी नहीं यूज़ किया, बस सीधा अब घर आई हूँ। और हाल मेरा देख लें, ये थोड़ी बारिश हुई है तो सारे बाल हाल ख़राब हो गए हैं और हालत इतनी टाइट हो गई है, फिर भी मैंने इस बाजू से मोबाइल पकड़ा हुआ है, इस बाजू पे मेरे दो लगे हैं वैक्सीनेशन के इंजेक्शन्स। तो अब मैं यहीं बैठ के आपको एक गंदे हुलिये के साथ बता दूं, मैं सोच रही हूँ, या वीडियो पॉज कर दूं, अच्छे हुलिये में आके बताऊं, देखती हूँ, डिसाइड करती हूँ बैठ के, फिर आपको बता देती हूँ क्या क्या हुआ और कैसा रहा मेरा एक्सपीरियंस। तो मैंने सोचा मैं इसी हुलिये में अभी आपको बता देती हूँ स्टेप बाय स्टेप, क्योंकि अभी अभी ताज़ा ताज़ा हुआ है तो अभी आपको अच्छे से बता दूंगी, बाद में मैं सोऊंगी आराम करूँगी तो बाद में मुश्किल है कि आपको अच्छे से मैं बता सकूँ। सो let's start. Guys मैंने यहाँ कर लिया फ़ोन को एडजस्ट, क्योंकि मेरे बाजू में भी हिम्मत नहीं है, इतना हैवी यहाँ पे डोज इंजेक्शन की लगी है। तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताती हूँ। ये सबसे पहली बात जो कहते हैं ना कि ये आपका MEDICAL है, MEDICAL है, वो हुई तैयारी करना, प्रिपरेशन करना, जो मुझे थी ना, इतना ज़्यादा मैं डरी हूँ ना पूरा वन वीक इतना डरी हूँ। फर्स्ट अगस्त को मेरी आई है, सेवन्थ अगस्त को ये आज था, तो पूरा वीक मेरा पेट ख़राब, मेरा दर्द रही है, टेंशन रही है। ऐसी कोई बात नहीं है, घबराने वाली कोई चीज़ नहीं है। मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस के साथ मैं आपको ये बता रही हूँ चीज़, ऐसी कोई भी चीज़ नहीं थी, ऐसा वहाँ पे डर था ही नहीं। एक एक बंदा आपसे इतने प्यार से बात करता है, इतने अच्छे से बात करता है कि आपको वहाँ जाके इतना कॉन्फिडेंस आ जाता है। और सारे हम जैसे लोग होते हैं, ये कोई ऐसी चीज़ नहीं होती कि जी पता नहीं क्या लोग होंगे, कैसे लोग होंगे, क्या सवाल होंगे, क्या पूछेंगे, क्या नहीं पूछेंगे, मूड कैसे होंगे।
ऐसा कुछ भी नहीं होता। नॉर्मल सी चीज़ होती है, बेसिक सी चीज़ें पूछते हैं एंड that's it. तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं जब एंटर हुई सबसे पहले ये चीज़ कि आप लोगों ने ज्वेलरी वेयर नहीं करके जानी है, जो मुझे पता थी। मैंने नॉर्मल से कपड़े पहने, अच्छे से कपड़े पहने, थोड़े बाजू लूज़ ही आपने पहन के जाने हैं कि आपके स्लीव्स ऊपर चले जाएँ, ठीक है। नॉर्मल से ये कपड़े पहने और हल्का फुल्का सा रेडी हुई है, नहीं कि बेसन लगाई। नॉर्मल सा मैंने सिर्फ वो लगाया था, क्या कहते हैं, देखा ही होगा आपने, नहीं देखा, मैंने आपको दिखाया नहीं, हल्का सा आप लोगों ने देखा ही है पीछे, ये कुछ भी नहीं लगा हुआ था मेरे फेस से, अभी तो मैंने मुँह धो लिया ना, वो लगाया था मैंने, सनस्क्रीन लगाया हुआ था टिंटेड, और साथ मैंने लिपस्टिक लगाई हुई थी। तो हल्का फुल्का ये करना है तो ठीक है, ये नहीं आप भर मुँह भरना लेना, ओवर ना हो जाना, ठीक है। तो बस ये करके आप जाओ और वहाँ पे आपने साथ किसी को ना ही लेकर जाओ, अगर लेकर जाना है। मैंने क्या किया था, आ, मतलब आप वहाँ जाकर लॉकर भी ले सकते हो अगर आप अकेले हो, या अगर आपके साथ कोई एक बंदा है आप उसको अपनी चीज़ें पकड़ा सकते हो और अंदर अकेले जाओगे। अंदर सिर्फ अकेला ही बंदा जा सकता है। अगर कोई छोटा बच्चा है उसके साथ एक अटेंडेंट जा सकता है। मतलब अगर जैसे मेरे बच्चे हैं फॉर एग्जांपल, तो मैं अपने साथ बच्चे कैरी करके नहीं करवा सकती, मैं अपने साथ एक बंदे को लेकर जा सकती हूँ। या तो अगर कोई ओल्ड एज है, सिक्सटी प्लस है, तो वो एक बंदे को साथ लेके जा सकता है। तो मैं तो भाई नॉर्मल थी, कोई ऐसी बात नहीं थी। तो जो मेरे साथ थे जिसको मैं लेकर गई थी, मैंने उनको सारी चीज़ें अपनी पकड़ा दी थी बाहर, ठीक है। तो वो बंदा जो भी था मेरे साथ उसने सारा वेट किया बाहर, वो उसको एंटर अंदर अलाउ नहीं किया उन्होंने, तो मैं अंदर चली गई। फिर उसके बाद सबसे पहले वो इतने प्यार से, तो गार्ड इतने प्यार से आपसे बात करती है कि उसने मुझे पूछा ज्वेलरी वगैरह तो नहीं पहनी हुई। मैंने अपने ये मतलब पहने हुए थे सारे इयरिंग्स वगैरह स्टड्स, तो ये नहीं उतरवाए ना उन्होंने मेरी नोज़ रिंग उतरवाई। सिर्फ मैंने एक नेकलेस पहना हुआ था, छोटा सा पेंडेंट था, वो उन्होंने कहा ये रिमूव कर दें, तो मैंने खुद ही उतार के उन्हें पकड़ा दिया। तो मैं मतलब अंदर सिर्फ फॉइल, अपनी फॉइल फॉइल फाइल के साथ गई। फाइल के अंदर क्या क्या मुझे चाहिए था, रुके मैं आपको दिखाती हूँ। तो जो आपको डॉक्यूमेंट्स चाहिए वो मैं आपको बता देती हूँ क्या क्या चाहिए, सिर्फ आपने वो लेकर जाने हैं। ये बात हो रही है ट्वेंटी ट्वेंटी फोर और ये अगस्त की हो रही है, ठीक है। अब आप पता नहीं कब ये वीडियो देख रहे हैं। आपको एक चाहिए होगा सबसे मेन चीज़, कोविड का सर्टिफिकेट। ओके, कोविड का सर्टिफिकेट आप लोगों ने निकलवा लेना है, किसी भी बुक स्टोर से निकल जाता है, मतलब प्रिंटिंग स्टोर जो होता है वहाँ से आप निकलवा सकते हैं अपना आईडी कार्ड नंबर देकर, ठीक है। आईडी कार्ड नंबर दी के मैंने वहाँ पे पासपोर्ट नंबर भी लिखवाया अपना, ठीक हो गया। एक सर्टिफिकेट आपको इस तरह का मिल जाता है, फुली वैक्सीनेटेड ऊपर लिखा होता है, ये चाहिए। दूसरी चीज़ आपको चाहिए एक पोलियो का सर्टिफिकेट, इसकी बैक साइड दिखा रही हूँ। तो पोलियो का सर्टिफिकेट होता है, छोटा सा होता है, सबसे ऊपर लिखा होता है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, वो फलाना ढिमकाना, कोई ऐसी चीज़ है देखने वाली, पासपोर्ट नंबर है, ये ऐसे हाइड कर देते हैं, ये है, मतलब मैं ऐसे ब्लर कर देती हूँ। एक छोटा सा पोलियो सर्टिफिकेट आपका होना चाहिए आपके पास, ठीक हो गया। पोलियो का सर्टिफिकेट हो गया, और एक क्या हो गया, कोरोना का, कोविड नाइन्टीन का सर्टिफिकेट।
दोनों सर्टिफिकेट हो गए, कोई अटेस्टेशन नहीं करवाई हुई, बस ये दो लेकर जा रहे हैं। अटेस्ट जो होता है ना मिनिस्ट्री फॉरेन से, वो नहीं करवाए, ऐसे ही है, नॉर्मल है। और एक ये है जो आपको इंटरव्यू मेल आई है ना इंटरव्यू की, वो आपने ना इस तरह ना कॉपी करवा के ना प्रिंट, ये भी बुक स्टोर से करवाया मैंने, एज it is print करवाया। ये प्रिंट करवा के कॉपी करवा के मैं ले गई थी एहतियातन, और ये एहतियातन चाहिए था, बहुत ज़रूरी चाहिए था, उन्होंने पूछा था। तीन चीज़ें हो गई। चौथी चीज़ आपका पासपोर्ट, एक पासपोर्ट लेके जाना है, वैलिड पासपोर्ट होना चाहिए आपका, एक्सपायर ना होने वाला हो, सही अच्छा पासपोर्ट हो आपका। ओके, कितनी होगी चीज़ें? वन टू थ्री फोर होगी। और फिफ्थ चीज़ होती है आपकी आईडी कार्ड। आईडी कार्ड मेरा अंदर पड़ा हुआ है, ठीक है, ये रहा। आईडी कार्ड तो पता ही है किस तरह का होता है, आपने बस आईडी कार्ड अपना लेकर जाना है। पूरी एक दो तीन चार पाँच चीज़ें थी, ठीक है, ये मैं लेकर गई थी, लेकिन मैंने एहतियातन अपनी आईडी कार्ड की कॉपी भी निकलवाई हुई थी और अपना पासपोर्ट का भी मैंने निकलवाया था, इसकी ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैं लेकर गई थी, ज़रूरत नहीं है। और इसके लिए मैंने एक ली थी फ़ाइल, और एक फ़ाइल के अंदर मैंने सारी चीज़ों को रख लिया था ताकि आसानी से ले जाऊँ, क्योंकि वो कभी कहते हैं ये दिखाएं वो दिखाएं, पासपोर्ट ही पूछते हैं वैसे। और दूसरी चीज़ ये, अब इन सब की ना फ़ीस होती है और फ़ीस आपने लेकर जानी है। और मेरे टाइम पे, मेरे ड्यूरेशन में जो अगस्त चल रहा है ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में, मेरी फ़ीस है forty three thousand one fifty rupees थी, forty three thousand one fifty rupees. Let me check again, forty three thousand one fifty rupees, ठीक है। ये मेरी स्लिप थी, ओके। ये आपने सबमिट करवानी ही करवानी है। और अगर इसके अलावा भी आपको कोई वैक्सीनेशन एक्स्ट्रा लगनी है ना, तो अलग से चार्जेस होंगे उसके, वो आपको बता देंगे। मेरी कोई नहीं थी, मेरी फोर्टी थ्री वन फिफ्टी ही थी। ये चीज़ हो गई। और अगर आपको कोई वैक्सीनेशन नहीं हो रही, in case if any girl is pregnant, कोई भी अगर कोई प्रेग्नेंट आ गया है, कोई ऐसी चीज़ है, कोई ऐसा मसला है कि उसकी वैक्सीनेशन डिडक्ट हो रही है, नहीं करवानी है, तो पैसे आपको रिफ़ंड हो जाते हैं कुछ, ठीक हो गया। दूसरी चीज़ अब ये कि आपने जाना किधर है, ये MEDICAL हुआ कहाँ पे है मेरा, तो मैं लाहौर से हूँ, तो लाहौर में मेरा हुआ है WILLCARE MEDICAL सेंटर में, जो कि है उधर मॉडल टाउन में। एग्जैक्ट मुझे लोकेशन नहीं पता कहाँ करके, लेकिन मॉडल टाउन में मैंने मैप पे मॉडल टाउन डाल के MEDICAL सेंटर लिख के लोकेशन मैप फॉलो करते करते मैं चली गई थी। और मैं, मेरी अगर टाइमिंग थी ना वन फिफ्टी फाइव पी एम पे बुलाया उन्होंने मुझे, मतलब आप हिसाब लगा ले एक किस्म का मुझे उन्होंने दो बजे बुलाया है, दोपहर के दो बजे, मतलब जो आती है। लेकिन मैं वहाँ पे पूरे साढ़े बारह पहुँच गई थी। मैं इतनी जल्दी, इतनी जल्दी पहुँचने के बावजूद लिखा होता है कि आप ना पाँच मिनट पहले से जल्दी आएँ, ना कि पाँच मिनट बाद आएँ। तो मुझे ये था मैं बस लेट ना हो जाऊँ, मैं जल्दी चली जाऊँ। मैं जल्दी चली गई और वहाँ पे थोड़ी अगर स्लॉट्स अवेलेबल हों तो आपका वो काम कर देते हैं। तो मुझे वो एंट्रेंस हो गई और उन्होंने मतलब मेरा सारा काम करना स्टार्ट कर दिया। मुझे शायद दो घंटे लग गए हैं मुझे फंबल हो रही हूँ, ढाई घंटे या दो घंटे लगे हैं। एनीवेज बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा मेरा, ऐसी चीज़ कोई भी नहीं है, घबराने वाली कोई चीज़ नहीं होती। एंटर होगी अब मैं आपको जो स्टोरी बताती थी, सबसे पहले ना आपको ना जाके रिसेप्शन पे अपना नाम पूछेंगे, आपका पासपोर्ट मांगेंगे, ठीक है। उसके बाद आपको कहेंगे ऊपर चले जाएं, आपको एक एक चीज़ गाइड करते थे, प्यार प्यार से कहेंगे ना ऊपर चले जाएं। आप ऊपर जाएंगे स्टेयर्स पे तो वो आपको कहेंगे डाटा एंट्री, लाइक लड़की क्या है कि भेजती है कि आप डाटा एंट्री के लिए ऊपर जाएं, यहाँ से इस रूम में पहला रूम होता है, ऊपर जाएंगे डाटा एंट्री के लिए, वहाँ आपको बिठा लेंगे, आपसे नाम पूछेंगे, पासपोर्ट आईडी चीज़ देख के आपकी पिक्चर एक लेते हैं वो, ठीक है, उनके, और आप आपसे एक साइन करवाते हैं, एक साइन हो गई, एक पिक्चर हो गई, और बस पासपोर्ट देखते हैं और आपकी डाटा एंट्री हो जाती है और आपसे फ़ीस ले लेते हैं। अब डेबिट कार्ड भी यूज़ कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड भी यूज़ कर सकते हैं, कैश भी यूज़ कर सकते हैं। तो I use debit card, okay. तो उसके बाद क्या होता है, डाटा एंट्री होगी। अब वो आपसे खुद चल के आएंगे, आपको कहेंगे अब यहाँ से आप नीचे जाइए, वो रिसेप्शन पे लड़की उसके उसी का बताता है। अब उसके पास जाइए, उसको कहें डाटा एंट्री हो गई है। उसके पास मैं आई, डाटा एंट्री के बाद फर्स्ट स्टेप हो गया ना मेरा डाटा एंट्री का। अब सेकंड टाइम पे उसने मुझे कहा दो मिनट बस वेट करवाया, बिठाया मुझे, दो मिनट वेट करवाया। उसके बाद मुझे उसने कहा मैम आप आ जाएं, अभी इस रूम में जाएं। अब आपका है आ, उस हाइट और हाइट और वेट चेक किया था, हाइट वेट और साथ उन्होंने मेरा ब्लड सैंपल लिया, हाइट भी चेक की, वेट भी चेक किया, ब्लड सैंपल भी और बीपी भी चेक किया, चार चीज़ें चेक की। सेकंड चीज़ होगी डन। फिर उसके बाद मुझे वेट करवाया पाँच छः मिनट। फिर मुझे कहा आए मैडम अब तीसरे रूम है, तीसरे रूम में लेकर के वहाँ था एक्सरे। तो एक्सरे के लिए क्या करेंगे मुझे आ, मैं लड़कियाँ अगर लड़कियाँ देखती तो लड़कियाँ लड़कों का पता नहीं क्या सीन था, लड़कों का भी I think तो यही होएगा। मुझे उन्होंने कहा आप मतलब अनड्रेस होकर उनका एक गाउन था वो पहन लें। वो पहनकर उन्होंने मुझे बड़ा प्यारे से गाइड किया, तरीके से उन्होंने मुझे मशीन के साथ लगवाया कि कुछ ख़राब ना हो, और उन्होंने मेरा एक्सरे किया। फिर वहाँ से आगे बड़े अच्छे से गाइड करेंगे, कोई कोई पुराने वाली बात ही नहीं है, टेंशन वाली चीज़ ही नहीं है। तीन स्टेप हो गए, फिर मुझे बाहर आ गया, फिर मुझे दस पंद्रह मिनट वेट करवाया। फिर उन्होंने कहा अब आप जाएं फ़िज़िकल एग्जामिनेशन के लिए। उन्होंने मुझे वहाँ से भेजा फ़िज़िकल एग्जामिनेशन के साथ ही है, ठीक है, बिल्कुल साथ ही होता है। वहाँ जाके बैठी, वहाँ ज़रा टाइम लगा मुझे, आधा घंटा शायद मैंने वेट किया या घंटा वेट किया अपनी बारी का, क्योंकि अब ज़ाहिर है कितने ज़्यादा लोग अगर आए होते हैं, मतलब ये चीज़ें हो रही होती हैं। तो एनीवेज फिर मेरा फ़िज़िकल एग्जामिनेशन वाला स्टेप आ गया। वहाँ जब मेरी बारी आई उन्होंने मुझे कहा आ जाए मैडम अब आप इधर आ जाएं। फिर मैं वहाँ अंदर चली गई, वहाँ बैठी हुई थी एक लेडी डॉक्टर जिन्होंने मुझसे हर चीज़ पूछी, हर आ, आ, मतलब जो बेसिक बीमारी है ना सारी बीमारियों का ही मुझसे पूछा, आपको ये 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 फलाना ढिमकाना कभी था कभी है, कोई सर्जिकल हिस्ट्री है आपकी, कोई मेडिकेशन हिस्ट्री है, सारा कुछ पूछेंगे, सब कुछ सच बता दो, कोई घबराने वाली बात नहीं है। आ, सब कुछ पूछेंगे आपको, टीबी है, हेपेटाइटिस, चिकन पॉक्स ये वो सब कुछ पूछते हैं, कोई मसला तो नहीं है। और वैक्सीनेशन आपकी चिकन पॉक्स की पूछी थी, हुई हुई है तो बचपन में हुई है, मैंने बता दिया हुई हुई है, कोई मुझसे वो नहीं मांगा एविडेंस उसका कि एविडेंस दें कि आपकी हुई थी कि नहीं। एनीवेज फिर ये चीज़ें हो गई। फिर उसके बाद आपको एक लड़की कहेगी, वहीं पे वो डॉक्टर के साथ खड़ी होती है असिस्टेंट उसकी, उसने मुझे कहा, प्राइवेट सा रूम बिल्कुल डॉक्टर के साथ ही था, कि यहाँ पे आप अनड्रेस होकर लेट जाएं, आपको डॉक्टर एग्जामिन करेंगे। अब तो वहाँ वहाँ मैं ऐसे लेट गई, फिर वही लेडी डॉक्टर आई मेरे पास, उन्होंने मुझे चेक किया बाकायदा, मेरे बाजू चेक किए, मेरा पेट, मेरी टांगें। अब ये बात कोई कहेगा खुलेआम बता रही हूँ, ये आ, पता नहीं बतानी चाहिए कि नहीं, लेकिन फ़िज़िकल एग्जामिनेशन मेरी हुई, ठीक है। उसके बाद उन्होंने मेरी ऑस्कल्टेशन भी की, मतलब उन्होंने स्टेथोस्कोप लगाकर मुझे सारा मेरी बीट्स चेक की, मेरा सब कुछ चेक किया, पीछे से आगे से, ओके हो गया, डन हो गया, फिज़िकल एग्जामिनेशन मेरी हो गई वहाँ पे प्रॉपर। फिर उसके बाद बड़े प्यारे तरीके से उन्होंने मुझे जब ओके कर दिया, फिर उन्होंने मुझे कहा अब आप बाहर आ जाएं। फिर पाँच मिनट वेट कराए, चार पाँच स्टेप हो गए मेरे शायद, एक दो तीन चार, चार स्टेप हो गया, ठीक है। अब फिफ्थ स्टेप ये था कि वैक्सीनेशन का टाइम था, ठीक है। उन्होंने फिर मुझे वैक्सीनेशन रूम में भेज दिया, बिल्कुल उसके सामने था, सिर्फ फाइव मिनट वेट हुआ, वैक्सीन वेट हुआ, फाइव मिनट्स वेट हुआ, वैक्सीनेशन रूम में भेज दिया। अब जब मैं वैक्सीनेशन रूम में गई, उन्होंने मुझे बताया बाकायदा कि आपके ये तीन वैक्सीनेशन लगनी है, पता नहीं मीजल्स मम्स की लगाई थी, टेटनस और एक I think मुझे याद नहीं है अब कौन सी लगाई है उन्होंने, तो तीन उन्होंने लगाई है मुझे डोज, मतलब तीन वैक्सीनेशन लगाई हैं, एक लगी इधर, दो लगी हैं इधर, ठीक है, हो गया। तो दो इधर हो गए, एक इधर हो गया, आराम से बड़े अच्छे से उन्होंने लगाया, बड़े अच्छे से बताया मुझे, वैक्सीनेशन डन होगी। उन्होंने मुझे मेरा पासपोर्ट दिया और अब उन्होंने कहा रिसेप्शन पे चली जाएँ। फिर मैं रिसेप्शन पे आई वापस, फिर रिसेप्शन ने मुझे एक रूम में भेजा, लास्ट लास्ट स्टेप पे एक रूम में भेजा, जहाँ पे बस वो एंड पे आपसे साइन कराएंगे और अगर आपकी पेमेंट कुछ बच रही है वो आपको वापस देते हैं, और आपको मतलब चेकआउट एक सम, एक किस्म का समझ लें, लाइक आपको बाय बाय कहने के लिए आखिरी स्टेप होता है। मेरे साइन करवाए वहाँ पर और मुझे क्या कहते हैं मतलब थोड़ा गाइड किया कि अब आपके ना ये सारा MEDICAL डन हो गया और जितना भी आपका रिज़ल्ट आएगा सारा अब इलेक्ट्रॉनिकली होता है। ये नहीं होता कि अब आपको पैकेट आएगा, पैकेट जाएगा, सील होएगा, ये सब कुछ नहीं है। अब इलेक्ट्रॉनिकली ये सब कुछ आपको वो कहेंगे थ्री फोर डेज़ के बाद आपकी मेल आप इसकी रिज़ल्ट्स की मेल उधर चली जाती है एम्बेसी में, U US embassy में इस्लामाबाद में चली जाएगी और आपको भी एक मेल आ जाएगी आपकी, जिसके अंदर एक्सरे की पिक्चर होएगी और एक आपका होएगा।
जो भी एक आएगा, ठीक है, जो भी डॉक्यूमेंट आएगा अभी मुझे वो आना है। तो वो मैं शायद बता दूँ आपको इंटरव्यू वाले दिन, ठीक है। वो आएगा, डॉक्यूमेंट आएगा। जो मैंने इंटरव्यू वाले दिन नहीं लेकर जाना, ज़रूरत नहीं है, रिक्वायर्ड नहीं है, लेकिन वो बहुत ज़्यादा रिक्वायर्ड है किस दिन, जिस दिन मैंने यूएसए जाना है, मतलब एयरपोर्ट पे रिक्वायर्ड है, वो प्रिंट करवा के मैं ले जाऊंगी एयरपोर्ट पे, वो मेरा जब चेक इन होएगा तब वो देख लेंगे। That's it. इतना मज़े का हुआ, इतना मज़े का एक्सपीरियंस हुआ। वहाँ मेरी दोस्तें भी बन गई तीन चार, मोबाइल तो अलाउ नहीं थे अंदर, मैंने उनसे बातें बूतें की, टाइम पास हो गया मेरा। सब यूएसए वाले वहाँ पे थे, बड़ा मज़ा आया मेरा, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था, कोई डरने वाली चीज़ ही नहीं थी। और अब अल्हम्दुलिल्लाह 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 मैं थोड़ा सा वो हो गई हूँ, ईजी हो गई हूँ। इंशाल्लाह इंशाल्लाह मेरा इंटरव्यू भी है सून, तो बहुत अच्छा होगा I hope. अभी जब लग रहे हैं सब कुछ हो गया हुआ, मेरा इंटरव्यू भी हो गया हुआ है, बस इसका अगला व्लॉग मैं इंटरव्यू का ही डालूंगी। तो लेकिन ये है कि मेरा अब इंटरव्यू हो चुका हुआ है जब आप लोग ये देख रहे हैं। एनीवे अच्छा होगा, सब कुछ अच्छा होगा, उम्मीद अल्लाह से इंशाल्लाह सब खैर से होगा। आप लोग जितने भी इंफॉर्मेशन ले रहे हैं मेरे से, या किसी को कुछ फ़ायदा हुआ है मेरी बात से, तो लाइक सब्सक्राइब बेल आइकन लाजमी दबाना। आपने लाइक तो मस्ट करना है ना, शेयर भी करनी है ये वीडियो। अगर कोई आपके रिलेटिव्स या फ्रेंड्स या कोई ऐसी हैं फैमिली मेम्बर जो जो इस चीज़ों में चल रहे हैं, प्रोसेस में है, तो I hope कि आपको मज़ा आएगा सुन के, थोड़ी टेंशन कम हुई होगी, जो टेंशन आपके सर में होएगी ना वो, तो वो टेंशन थोड़ी रिलीज़ हुई हुई है। अगर रिलीज़ हो गई है टेंशन तो लाजमी कमेंट में बताना मुझे वाकई टेंशन रिलीज़ हुई है, ठीक है। तो इंटरव्यू का वेट करें मेरे इंटरव्यू व्लॉग का, फिर मैं आपको वो एक्सपीरियंस भी सारा बताऊंगी, मैं गई क्या किया ये वो, लेकिन मज़ा बड़ा आया। तो आपको यही मैं रिकमेंड करूँगी, जब भी आपका MEDICAL हो तो आप जिसके साथ भी जाएँ, तो आप जिसके साथ भी जाएँ वहाँ पर, तो उसको अपना सारा सामान पकड़ा दें, अपना कोई पेंडेंट ना पहने, कोई एक्स्ट्रा वेयर ना करें। मैंने कोई रिंग बैंगल कुछ भी नहीं पहना हुआ था, सिंपल डिसेंट होकर जाएं, जितने डिसेंट होएंगे उतना अच्छा होएगा। और बाजू भी लूज़ पहन के जाना कि जब ऊपर करें आराम से इंजेक्शन लग सके वैक्सीनेशन, ठीक है। और ईजी होके जाएं, जो भी आपको छोड़ने जाए उसको चीज़ें पकड़ाएं, उसको कहें दो घंटे बाद लेने आ जाना, क्योंकि वो वेट ना करे, आप वेट कर लेंगे देकर, कोई बेचारा जो आपके साथ आया होता है वो वेट ना करे, ठीक है। बाहर खड़ा हो होकर बैठ बैठ कर थक जाता है, ठीक है। तो बस ये थी आज की वीडियो। सो मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, अपना बहुत ख्याल रखें और बाय बाय।